अदिति और विवान दोनों ने साथ में ना कह दिया था। उन दोनों के मना करने से प्रणेश थोड़ा हैरान हुआ। उसने झट से पूछा, पर क्यों? आप दोनों समझिए, ये अच्छा मौका है। अदिति भाभी, विवान भाई, एक बार और सोच लीजिए। अभी यहाँ है, ईशानी भी नहीं है। मैं जल्दी से ब्लड सैंपल ले लेता हूँ, डीएनए टेस्ट से सब क्लियर हो जाएगा। विवान अदिति के पास गया और उसके कंधे पर हाथ रखते हुए उसने कहा, मैं जानता हूँ, ये बहुत अच्छा मौका है, पर यह सही नहीं होगा। अभी बेहोश है, उसकी इस हालत का फ़ायदा नहीं उठाना चाहिए। वैसे ही अभी तकलीफ़ में है, मैं उसको और तकलीफ़ नहीं दे सकता। पर विवान भाई, प्रणेश की बात को काटते हुए अदिति ने कहा, विवान ठीक कह रहा है। प्रणेश, अभी की इस हालत में हम ऐसा कुछ नहीं करेंगे। हाँ जानती हूँ कि इससे सच्चाई आसानी से सबके सामने आ जाएगी, पर यह गलत होगा। अभी छोटा सा बच्चा है, उसकी तकलीफ़ का गलत फ़ायदा नहीं उठा सकते। प्रणेश ने एक पल अभी की तरफ़ देखा और फिर अदिति और विवान की बात को समझते हुए उसने गहरी सांस भरते हुए कहा, ठीक है, अगर तुम दोनों यही चाहते हो तो बट जैसे मैंने कहा, अभी को किसी साइकियाट्रिस्ट के पास ले जाना चाहिए, वरना पैनिक अटैक से उसकी मेंटल हेल्थ पर बहुत बुरा असर हो सकता है। अभी का बहुत ख्याल रखने की ज़रूरत है। अदिति की तरफ़ देख विवान ने बिना झिझके कहा, हम दोनों अभी का पूरा ध्यान रखेंगे। प्रणेश ने अपना बैग लिया और कहा, अब मैं चलता हूँ, अगर कुछ भी बात हो तो आप मुझे कॉल कर लीजिएगा, मैं आ जाऊँगा। विवान मुस्कुराया और उसके साथ कमरे से बाहर चला गया। उन दोनों के बाहर जाते ही कुछ देर बाद अवी कमरे में आ गया। अदिति ने अवी की तरफ़ देखा, जो क्यूटली उबासी लेकर रूम में उसकी तरफ़ आ रहा था। अदिति मुस्कुराई और अपनी बाहों को फैलाकर उसने अवी को अपने पास बुलाया। अवी बिना कुछ कहे उसके गले लग गया। अदिति हल्का सा हँसी और बोली, नींद आ रही है अवी? अवी ने धीरे से हाँ में सिर हिला दिया। उसने फिर अभी को देखा और पूछा, अभी भैया को क्या हुआ? अदिति मुस्कुराई और उसके गाल पर हाथ रखते हुए वो बोली, कुछ नहीं हुआ है, थोड़ा ज़्यादा थक गए हैं, इसलिए आज ज़्यादा रेस्ट कर रहे हैं। अभी ने बस धीरे से हाँ में सिर हिलाया। उसकी आँखों को धीरे धीरे बंद होता देख अदिति ने उसको अपनी गोद में बैठा लिया। कुछ ही देर में अभी उसकी गोद में ही सो गया था। अदिति ने अभी और अभी दोनों की तरफ़ देखा और फिर मुस्कुराते हुए खुद भी आँखों को बंद कर लिया।
विवान कमरे में आया। अदिति, अवी और अभी को साथ देख उसके होठों पर एक प्यारी सी मुस्कान आ गई थी। उसने मोबाइल पर टाइम देखा, लगभग दो बज गए थे। उसने थोड़ा सोचा और फिर मुस्कुराते हुए वो अभी के दूसरे साइड जाकर बैठ गया। अदिति ने अभी का एक हाथ पकड़ा हुआ था। विवान ने धीरे से उनके हाथ पर हाथ रख दिया। एक बार फिर अदिति, अवी और अभी की तरफ़ देख उसने मुस्कुराते हुए एक गहरी सांस भरी और अपनी आँखों को बंद कर लिया। करीब आधे घंटे के बाद कुश, जिसको अचानक से बिज़नेस कॉल अटेंड करना पड़ा था, वो वापस आया। उसने अवी को रूम में नहीं देखा तो वो जल्दी से दूसरे रूम की तरफ़ गया। रूम में जाते ही उसने सभी को एक साथ सोते हुए देखा। चारों एक साथ बहुत ही प्यारे लग रहे थे। कुश ने अपना मोबाइल निकाला और चारों की फ़ोटो लेकर उसने धीरे से कहा, परफेक्ट फैमिली मोमेंट। कुछ देर के बाद अभी को होश आया। उसने धीरे से अपनी आँखों को खोला। विवान, अदिति और रवि को अपने पास देख अभी थोड़ा सरप्राइज्ड हो गया था। उसने मन ही मन सोचा, मैं यहाँ पर और अदिति आंटी, विवान अंकल मेरे पास क्यों है? उसने धीरे से उठने की कोशिश की, पर तभी उसने देखा कि विवान और अदिति ने उसके हाथ को पकड़ रखा था। अभी को इतने सालों में आज पहली बार अपनेपन का एहसास हो रहा था। अभी जो अभी भी काफ़ी इमोशनली वीक था, वो ये देख रोने लगा था। उसके रोने की आवाज़ को सुन अचानक से अदिति और विवान की नींद खुल गई। दोनों ने अभी की तरफ़ चौंकते हुए देखा। तभी अदिति ने पूछा, अभी क्या हुआ? आपको दर्द हो रहा है? विवान ने अभी को उठाकर बैठाया और उसके आंसुओं को पोंछते हुए उसने प्यार से कहा अच्छा पहले रोना बंद करो। अभी थोड़ा शांत हुआ और विवान ने उसको धीरे से पानी पिलाया और फिर पूछा, अब बताओ, क्या हुआ? तुम रो क्यों रहे थे? अभी ने कुछ नहीं कहा, बस धीरे से सिर झुकाकर बैठ गया। विवान कुछ और कह पाता कि तभी अदिति ने उसको इशारे से रोक दिया। उसने धीरे से फिर कहा, अभी, अब आप ठीक हो? आपको कहीं दर्द तो नहीं हो रहा? अभी ने बिना कुछ कहे बस धीरे से नामे सिर हिला दिया। तभी अभी की नींद भी खुल गई। अभी को देख वो उसके पास गया और बोला,
आप उठ गए? मैं कब से आपके उठने का वेट कर रहा था। मुझे आपसे इतनी सारी बातें करनी है।
अभी की बातों को सुन अभी के होठों पर छोटी सी मुस्कान आ गई और उसने धीरे से पूछा, क्या बात? अभी ने फिर एक्साइटेडली अपनी बात कहना शुरू कर दिया। वहीं अभी को मुस्कुराते और बात करता देख अदिति विवान दोनों ने सुकून भरी सांस ली।
अवी और अभी को कमरे में छोड़ विवान और अदिति रूम से बाहर आए। बाहर आते ही विवान ने थोड़ा गुस्सा करते हुए कहा, हमें उससे बात करनी चाहिए अदिति, तुमने रोक क्यों दिया? अदिति ने आराम से जवाब दिया, विवान, वो वैसे ही बहुत परेशान है, हमें उसको थोड़ा वक्त देना चाहिए। अपनी आँखों को एक पल बंद कर विवान ने गहरी सांस भरते हुए कहा, सॉरी, तुम सही कह रही हो। मैं बस जानना चाहता हूँ कि अभी की हालत के पीछे कौन है, किस वजह से वो इतना डरा हुआ है। अदिति उसके गले लगकर फिर बोली, मैं भी जानना चाहती हूँ, पर हमें थोड़ा पेशेंस से काम लेना होगा। प्रणेश ने कहा था कि अभी इमोशनली वीक है और हमें नहीं पता वो किस बात पर कैसे रिएक्ट करेगा। कहीं उसको फिर से पैनिक अटैक आ गया तो? विवान ने अदिति को अपनी बाहों में भरा और धीरे से कहा, मैं बस अभी को भी अपने अभी की तरह मुस्कुराते हुए देखना चाहता हूँ। अदिति ही सुन मुस्कुराई और उसके चेहरे की तरफ़ देखकर कहा, मैं भी यही चाहती हूँ विवान, मेरे लिए जैसे अभी है वैसे ही अभी है, पर शायद अभी हमसे खुलकर बात नहीं कर पा रहा है। उसे कुछ वक्त दो, हमें उसका विश्वास जीतना होगा। जब उसको हम पर विश्वास होगा, हमारे अपनेपन का एहसास होगा, वो अपने आप सब बता देगा। विवान ने बात को समझने की कोशिश करते हुए धीरे से हाँ में सिर हिला दिया। अदिति ने उसके गाल पर प्यार से हाथ रखा और प्यारी सी मुस्कान के साथ कहा, जब तक खुद नहीं मुस्कुराओगे तब तक किसी और के चेहरे पे मुस्कान कैसे लाओगे? विवान ये सुन मुस्कुराया। उसने अदिति के माथे पर किस किया। I love you. Vivaan के गाल पर किस कर अदिति ने उसकी आँखों में देखते हुए कहा, I love you too Vivaan. Vivaan धीरे धीरे उसके होठों के करीब आ रहा था कि तभी उन्होंने सुना, ओह सॉरी सॉरी। अदिति और विवान ने झट से मुड़कर देखा, वहाँ कुश पीठ उनकी तरफ़ किए खड़ा था। अदिति बिना कुछ कहे रूम में वापस चली गई। तभी कुश ने कहा, वैसे वो सामने का रूम खाली था, मुझे बता दिया था तो प्राइवेसी मिल जाती। विवान ने उसकी तरफ़ गुस्से से देखा और कहा, तेरी टाइमिंग हमेशा इतनी गलत क्यों होती है? खुश हँसते हुए पीछे मुड़ा और बोला, <laughs> कमाल है, तुम यहाँ हॉल में खुले आम रोमांस करो और टाइमिंग मेरी गलत है। विवान दबी मुस्कान के साथ बस इधर उधर देखने लगा। तभी कुश ने शरारत भरी मुस्कान के साथ फिर कहा, वैसे एक अदिति ही है जो तेरे चेहरे पर स्माइल ला सकती है और मिस्टर मेहता के गालों को शर्म से लाल कर सकती है।
कुश की बात सही थी। अदिति के साथ होते ही उसके करीब होने से ही विवान को दिल में खुशी का एहसास होता था। उसको एक सुकून सा मिलता था। आज सुबह ईशानी के करीब आने की वजह से विवान काफ़ी बेचैन सा महसूस कर रहा था, जैसे उसने कुछ गलत किया हो। पर अदिति के एक बार छूने से ही उसके दिल की वो बेचैनी दूर हो गई थी। कुश की बात सुन विवान कुछ कह पाता कि तभी उसका मोबाइल रिंग करने लगा। उसने नंबर देखा और उसके चेहरे की मुस्कान गायब हो गई। ये देख कुश बोला, और एक ही इंसान है जो तेरे गुस्से का कारण है। ईशानी का कॉल है? विवान ने धीरे से हाँ में सिर हिलाया। उसने इशारे से उसको शांत रहने के लिए कहा और कॉल पिक किया। हेलो, ईशानी? ईशानी ने कंप्लेंट करते हुए कहा, विवान, कहाँ हो? तुम घर नहीं आए? विवान ने बेमन से जवाब दिया, वो मुझे एक ऑफ़िस का काम आ गया था। मैं बस घर ही आ रहा हूँ। वो अभी मेरे ईशानी ने बात को काटते हुए कहा अच्छा अब ठीक है, मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रही हूँ। तुम जल्दी से आ जाओ। मुझे तुमसे बहुत ज़रूरी बात करनी है। ये सुन विवान ने पूछा, क्या बात ईशानी? अभी बता दो। ईशानी हँसी और बोली, इतनी जल्दी नहीं विवान, तुम घर आओ, तब बताऊँगी। इतना कहकर उसने कॉल कट कर दिया। विवान ने मोबाइल वापस जेब में रखा। तभी कुश ने पूछा, उसने अभी के बारे में कुछ पूछा क्या? विवान ने झूठी मुस्कान के साथ कहा नहीं, वो तो शायद भूल ही गई है कि उसका एक बेटा भी है। एक बार भी अभी का ज़िक्र भी नहीं किया। कुश ने विवान को टेंस्ड देखा और पूछा तो ऐसा क्या कहा उसने जो तू इतना परेशान है? एक गहरी सांस भरते हुए उसने जवाब दिया, ईशानी आज कुछ बात बताना चाहती है। पता नहीं अब क्या प्लान है उसका। आज ऑफ़िस में जैसे वो मेरे करीब आ रही थी, उसके बाद तो उसके हर प्लान से डर लगता है। कुश हल्का सा मुस्कुराया और बोला, डोंट वरी, तुझे बचाने के लिए हम हैं। मैं और अदिति ईशानी के कुछ करने से पहले ही आ जाएँगे। हमारा प्लान उसके सब प्लान्स को फेल कर देगा। वहीं रूम में अदिति जैसे ही आई, उसने अभी को कहते सुना, अभी हम कहाँ हैं? मैं यहाँ कैसे आया? अभी ने बिना सोचे इनोसेंटली कहा,
ये मेरी कुश चाचू का घर है। मैं जब यहाँ आया तब आप यहीं थे। मम्मी ने कहा आप आराम कर रहे हो। आप बहुत थक गए थे इसलिए।
अदिति ने देखा कि अभी थोड़ा टेंस्ड दिख रहा था। वो झट से उसके पास गई और बोली, क्या बात हो रही है आप दोनों में? अभी ने एक्साइटेडली कहा।
मम्मी, मैंने अभी भैया को भी बता दिया दादाजी, दादी जी के बारे में।
अदिति हँसी और अभी के बालों में हाथ फेरते हुए कहा, बस अभी, आज सबको एक ही बात बता रहे हो। अभी ने फिर अभी की तरफ़ देख पूछा,
अभी भैया आपकी दादाजी दादी जी कहाँ हैं?
अभी अचानक से नर्वस दिखने लगा। उसने हड़बड़ाते हुए कहा, वो वो मुझे मुझे नहीं पता, मुझे उसको शांत करते हुए अदिति बोली, अभी रिलैक्स बेटा, कोई बात नहीं, सब ठीक है। अदिति की मुस्कान को देख इस बार अभी भी हल्का सा मुस्कुराया। अदिति के साथ वो काफ़ी सेफ़ और अपनापन महसूस करता था। तभी विवान रूम में आ गया। उसने अदिति की तरफ़ देखकर कहा, लेट हो रहा है, अब हमें जाना होगा। अदिति ने धीरे से हाँ में सिर हिलाया और अभी की तरफ़ देखकर वो बोली, अभी चलो, दादाजी आपका वेट कर रहे होंगे। ये सुन अभी एक्साइटेडली बेड से उतर गया और बोला,
सच्ची मैं अपना बैग लेकर आता हूँ।
अभी के रूम से जाते ही विवान ने अभी से कहा, हम भी चलें अभी? अभी ने इनोसेंटली पूछा, कहा? अदिति ने मुस्कुराते हुए कहा, घर, आपकी मम्मी के पास। मम्मी शब्द सुनते ही अभी घबरा गया। वो झट से अदिति के गले लग गया और आँखों को बंद करते हुए वो बोला, नहीं, मैं नहीं जाऊँगा। मुझे अदिति आंटी के साथ रहना है, मुझे घर नहीं जाना, मैं नहीं जाऊँगा। अदिति ने विवान की तरफ़ देखा। उसको समझ नहीं आ रहा था कि वो अभी को क्या कहे, कैसे समझाए। कहीं ना कहीं अदिति भी अभी और अभी दोनों को अपने साथ घर ले जाना चाहती थी। विवान ने उसको इशारे से शांत रहने के लिए कहा और धीरे से बेड पर बैठकर वो बोला, अभी मेरे साथ चलो। अभी ने झट से नाम सिर हिलाया। विवान ने अभी का एक हाथ अपने हाथ में लिया और कहा, आई प्रॉमिस अभी, मैं एक पल भी तुम्हें अकेला नहीं छोड़ूँगा। कोई तुम्हें कुछ नहीं कहेगा। तुम्हें किसी से डरने की ज़रूरत नहीं है। विवान की बात को सुन अभी ने धीरे से आँखों को खोला और उसकी तरफ़ देखा। विवान ने मुस्कुराते हुए अपना हाथ आगे बढ़ाया। अभी ने धीरे से उसके हाथ में अपना हाथ दे दिया।